मैं प्रोफेसर savindra singh अपने वीडियो ज्योग्राफी लेक्चर सीरीज में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज मेरी चर्चा का विषय है भारत में भौमिकीय अथवा विवर्तनिक भ्रंश और लिनामेंट पर, यानी जियोलॉजिकल और Tectonic Faults and Lineament पर आज हम भाग दो में चर्चा करेंगे। भाग एक में पहले ही मैं आपको नॉर्थ ईस्ट इंडिया और हिमालय के प्रमुख भ्रंश रेखाओं, भ्रंश मंडलों, फॉल्ट जोन्स और लिनामेंट के विषय में बता चुका हूँ। आज ये दूसरा भाग है जो भारत के शेष भाग में महत्वपूर्ण फॉल्ट जोन्स, फॉल्ट लाइंस और लिनामेंट पर हम बात करेंगे। लेकिन इसके पहले हम आपसे चंद बातें शेयर करना चाहूंगा। पिछली मई में भौतिक भूगोल पर एक हजार एमसीक्यू हिंदी में प्रकाशित हुआ। अभी कल फिजिकल ज्योग्राफी पर बारह सौ एमसीक्यू इंग्लिश में प्र-, प्रकाशित हुआ। अब इसमें कुछ भाइयों ने प्रश्न दागना शुरू कर दिया और मेरे से जवाब तलब करना शुरू कर दिया, जैसे वो मेरे बॉस हों, मैं उनका सबॉर्डिनेट और गुलाम हूं। कई तरह के बेतुके प्रश्न वो पूछ रहे हैं, जैसे इंग्लिश में तो बारह सौ प्रश्न हैं, हिंदी में एक ही हजार क्यों, प्रश्न पूछ दिया उन्होंने। कुछ लोगों का कहना है कि पूछते हैं कि अंग्रेजी में तो बारह सौ है और हिंदी में एक ही हजार है, तो ये बाकी हम लोग जो है दो सौ कहां से पढ़ेंगे? अरे हम सबका जिम्मा लिए हैं क्या? हम ठीका लिए हैं? जितना ही करो उतना ही मन बढ़ता जा रहा है आपका। अस्सी बरस की एज में अकेले रहते हुए इतना मैं अथक प्रयास कर रहा हूं और आप प्रश्न दागते हो। वास्तव में मित्रों, ये लोग पढ़ने लिखने वाले हैं ही नहीं। इनको पढ़ने लिखने से मतलब नहीं है। जो पढ़-, पढ़ने वाले सीरियस लोग हैं वो चुपके से आए और किताब इंग्लिश वाली भी ले गए। उदाहरण देता हूं मैं आपको, ये ऋषि सिंह श्रीनेत, ये तो पहले ही हिंदी मीडियम की ले चुके हैं।
और उसको पूरा साल भी कर चुके हैं और कल आए इंग्लिश वाली भी ले गए। अरे जनाब, अगर 200 आपको पढ़ना है तो इंग्लिश वाली खरीदो और उसमें से शुरू के सौर मंडल पर जो प्रश्न है उनको समझो। अगर नहीं अंग्रेजी समझ में आती है तो किसी अंग्रेजी वाले से पूछ करके उसका ट्रांसलेशन करके समझो। Where there is a will there is a way. जहां जनाब चाह होती है वहां राह होती है। मैं तो गाजीपुर जिले में गांव में दर्जा एक से बारहवीं तक की पढ़ाई शुरू की है, जहां पर ऐली गैली बोलते थे। काव खनुआ खैला, कहाँ जात बढ़ा, ये भाषा हमारी थी। वहां हम लोग खड़ी हिंदी भी नहीं बोलते थे। तो पढ़ के सीखे हैं ना यहां तक। तो आप तो कुछ करोगे नहीं, प्रश्न दाग दोगे। तो मैं ऐसे लोगों को अब जो है चिन्हित करके अपने फेसबुक से निकालूंगा। अगर वो फॉलोअर है, मित्र नहीं तो ब्लॉक करूंगा या वो सुधर जाए। और ये कभी कोई एक हफ्ते बाद फेसबुक खोलता है, कभी दो हफ्ते बाद खोलता है, कभी एक महीने बाद, जो सामने आता है पहले का तो मालूम नहीं है, प्रश्न दाग देता है। बार बार मैं कह चुका हूं कि किताब के विषय में हमसे कुछ न पूछिए। पैसा पूछ लेते हैं लोग, कितनी कीमत, हम सेलर हैं क्या, हम विक्रेता हैं? अरे मैं कहता हूं कि भाई प्रकाशक विजय जायसवाल से double nine three five double eight six double four nine पर बात करिए, सब डिटेल बता देंगे। ये किताब कैसे मिलेगी, ये भी प्रश्न दागते हैं, क्या ये ऑनलाइन अमेजान पर सुलभ है? अरे हम सप्लायर हैं क्या, हमसे क्यों पूछते हो यार? ऐसे लोगों को भी अब मैं बाहर करूंगा। खैर छोड़िए इन बातों को, इस पर ध्यान दीजिएगा जो बाकी लोग हैं। ऐसे ना वो दो सौ प्रश्न आप अंग्रेजी वाली पुस्तक खरीदिए, दो सौ पैंसठ रुपए में तो इलाहाबाद में मिल रही है। अब बाहर जाने पर पोस्टेज वगैरह फ्री कर देते हैं तो पूरा थ्री फिफ्टीन में शायद दें, लेकिन ये बताएंगे वही विजय, उसमें से जो एडिशनल प्रश्न है उनको समझो लेकर के, तो ये तो करेंगे नहीं, प्रश्न पूछ देंगे क्यों। अब हम आते हैं अपने मुख्य विषय पर, फॉल्ट पर। तो हिमालय के बाहर जब हम आते हैं तो सबसे पहले हिमालय का ही हिस्सा है कश्मीर हिमालय। वहां पे तीन प्रमुख फॉल्ट हैं कश्मीर में। एक है टुंडा फॉल्ट, एक है मावेर भ्रंश मावेर फॉल्ट, और एक है गुलमर्ग फॉल्ट। ये तीनों एक्टिव फॉल्ट हैं और ये भूकंप प्रोन एरिया है कश्मीर वैली का।
और ये पूरा का पूरा भाग जो है सेस्मिक जोन फाइव में आता है, एक्टिव फॉल्ट है। इनसे भूकंप आने की पूरी संभावना रहती है। अब आते हैं राजस्थान में। राजस्थान में एक बहुत बड़ी बाउंड्री फॉल्ट है जिसका नाम है ग्रेट बाउंड्री फॉल्ट जीबीएफ। ये द, पूर्वी, दक्षिणी पूर्वी राजस्थान में, दक्षिण पश्चिम में चित्तौड़गढ़ और बूंदी की पहाड़ियों से शुरू होती है और उत्तर पूर्व दिशा में ये सवाई माधोपुर तक, सवाई माधोपुर तक चार किस सौ किलोमीटर की लंबाई में फैली है। और ये फॉल्ट जो है अरावली सिस्टम को विंध्यन सिस्टम से अलग करती है। लेकिन ये फॉल्ट एक्टिव तो है, लेकिन अब इस फॉल्ट से, इस भ्रंश से बहुत प्रचंड भूकंप आने की संभावना कम है। अब आते हैं गुजरात में। गुजरात में करीब आधा दर्जन एक्टिव फॉल्ट हैं और जिनमें प्रमुख है Nagar Parkar fault, Katrol fault, Allah Band fault, island fault, Kutch mainland fault. इसमें जो ये जो ईस्ट वेस्ट फैली हुई हैं ये फॉल्ट लाइन, और ये इसमें सभी एक्टिव है, लेकिन सबसे ज्यादा एक्टिव है कच्छ, कच्छ मेनलैंड फॉल्ट, जिसके वजह से ही भुज का अर्थक्वेक आया था दो चार एक में, 26 जनवरी 2001 को भुज, भुज का प्रचंड भूकंप आया था, जिसने कई आसपास के छोटे नगरों को पटरा कर दिया था। अहमदाबाद भी फॉल्ट लाइन पर है। अब वहां दो फॉल्ट लाइन एक दूसरे को काटती हैं और ये गुजरात की जो फॉल्ट लाइन है ये संबंधित है India, Indian plate, tectonic plate और यूरेशियन प्लेट के कोलिजन जोन से। और इसी तरह से अगर हम उत्तर पश्चिम की तरफ बढ़ते हैं तो दिल्ली में भी करीब चार पांच एक्टिव फॉल्ट है। दिल्ली इन फॉल्ट के ऊपर है, इसलिए वो सेस्मिक जोन पांच में आता है या चार में आता है। वहां भी भूकंप आने की पूरी संभावना बनी रहती। अब हम आते हैं सेंट्रल इंडिया में, तो मध्य भारत में दो महत्वपूर्ण Tectonic Geologic faults और फॉल्ट लाइन है। नंबर एक, नर्मदा फॉल्ट लाइन। नर्मदा नदी की जो घाटी है, ये फॉल्ट लाइन है और इसकी जो लिनामेंट है उसको हम सोन से कंबाइन करके कहते हैं नर्मदा सोन फॉल्ट लिनामेंट। और ये नर्मदा जो है, ये जो फॉल्ट है वो रिफ्ट वैली फॉल्ट है, भूभ्रंश घाटी है। इंडिया में आप तीन सुनिश्चित रिफ्ट वैलीज निर्धारित की गई हैं। एक है नर्मदा रिफ्ट वैली, एक है ताप्ती रिफ्ट वैली और तीसरी कौन है? Damodar rift valley. Damodar rift valley, तो ये पहले हम नर्मदा रिफ्ट वैली की बात करते हैं कि ये नर्मदा रिफ्ट वैली जो है वो 1200 किलोमीटर की लंबाई में फैली हुई है और इसका जो पश्चिमी हिस्सा है बहुत ही एक्टिव है। तो गुजरात के भूकंप में इसका नर्मदा फॉल्ट का पश्चिमी हिस्सा बहुत कारगर होता है, बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। और ये जो नर्मदा फॉल्ट है इसके उत्तर में विंध्यन रेंजेस हैं और दक्षिण में कौन है? सतपुड़ा रेंज। और ये सतपुड़ा जो माउंटेन रेंज है वो ब्लॉक माउंटेन का उदाहरण है। और अब आते हैं ताप्ती। ताप्ती को अब तापी भी कहते हैं, तापी रिवर भी कहते हैं। तो तापी नदी भी आ, की घाटी जो है वो भूभ्रंश घाटी है, रिफ्ट वैली है। इसके उत्तर, उत्तरी किनारे पर कौन सी पर्वत श्रेणी है? सतपुड़ा की, I am sorry, yes, Satpura range है। और इसके दक्षिणी भाग में कौन सी पर्वत श्रेणियाँ हैं? वहाँ पे है अजंता हिल्स और सतमाला हिल्स। सतमाला की पहाड़ियाँ और अजंता पहाड़ियाँ, इन दोनों के बीच से ताप्ती नदी पूरब से पश्चिम दिशा की तरफ है। ये तो आप जानते हो कि नर्मदा ताप्ती दोनों नदियाँ अरब सागर में गिरती हैं और ये डेल्टा नहीं बनाती हैं। ये क्या बनाती हैं? एस्चुअरी बनाती हैं। अब दामोदर नदी की भूभ्रंश घाटी पर रिफ्ट वैली पर हम आते हैं तो ये छोटा नागपुर के पठार के उत्तरी पूर्वी भाग से और उधर जो है आपके हजारीबाग वाले क्षेत्र से होकर के आगे बढ़ती है और जाकर के बंगाल में हुगली में गिरती है। अगर आप राजरप्पा के पास जाके बैठ जाएँ थोड़े समय के लिए आँख बंद कर लें, फिर आँख खोलें। पूरी जियोलॉजी और जियोमॉर्फोलॉजी आपके नजर के सामने चक्कर लगाती हुई फिरेगी। मैं गया हूँ वहाँ पर, वहाँ पे बैठ के ने देखा है कि राजरप्पा के पास दामोदर घाटी के दक्षिणी भाग में, यानी हम अगर बैंक की बात करें तो नदी जिधर बहती है उधर मुंह कर दें तो लेफ्ट हैंड की तरफ लेफ्ट बैंक, राइट हैंड की तरफ राइट बैंक होता है। तो दामोदर नदी के राइट बैंक में रांची पठार की ग्रेनाइट नीस चट्टाने हैं आर्कियन युग की, और वहीं राजरप्पा के पास दामोदर नदी के बाएँ किनारे पर गोंडवाना क्रम की झुकी हुई परतें हैं। इंक्लाइंड स्ट्रेटा है किसके? सैंडस्टोन और शेल और लाइमस्टोन के। ये झुकी हुई परतें साफ इंगित करती हैं कि दामोदर की घाटी फॉल्टेड वैली है। एक तरफ गोंडवाना फॉर्मेशन है, एक तरफ आर्कियन फॉर्मेशन है, दोनों को अलग करती है दामोदर। और चलिए बंगाल में चलते हैं। तो बंगाल में एक बहुत महत्वपूर्ण भ्रंश है, फॉल्ट है, जिस पर अक्सर सवाल भी पूछा जाता है। यह है मालदा, मालदा फॉल्ट या मालदा गैप भी कहते हैं। यह किसको अलग करती है? ये मेघालय पठार या शिलांग पठार को छोटा नागपुर के पठार से अलग करती है। ये प्रतियोगी परीक्षाओं में बार बार इसको पूछा गया है। और हम अब इधर चलते हैं आंध्रा की तरफ, तो वहाँ एक बहुत महत्वपूर्ण फॉल्ट, फॉल्ट है, कदम फॉल्ट। ये मतलब पश्चिम से पूरब दिशा की तरफ ये फॉल्ट लाइन है। महाराष्ट्र में काफी फॉल्ट लाइन है और वेस्टर्न घाट के सहारे तो तमाम फॉल्ट और फॉल्ट लाइन और लिनामेंट हैं। अब जैसे देखिए कोयना में 10 दिसंबर उन्नीस सौ सड़सठ, अगर हमको ये डेट याद है सही तो जरा आप वेरीफाई कर लीजिएगा, 10 दिसंबर उन्नीस सौ सड़सठ को, उस समय मैं लेक्चरर था ज्योग्राफी डिपार्टमेंट में, एक बहुत ही भीषण भूकंप आया था, कोयना भूकंप उसका नाम दिया गया था। और वहीं पर कोयना बाँध भी बना हुआ है। तो तमाम लोगों ने कहा कि कोयना बाँध के जल के भार के कारण भूकंप आ गया। लेकिन बाद में जब जियोलॉजिस्ट ने स्टडी किया तो उसके नीचे एक्टिव फॉल्ट मिली। तो जब कोयना जलाशय में पानी खूब इकट्ठा हुआ तो उसका वेट पड़ा, जिससे वो फॉल्ट और एक्टिवेट हो गई।
और कोयना भूकंप आ गया। तो ये फॉल्ट लाइन, और चूंकि अब देखिए हो गया है पंद्रह मिनट, तो हम अब यही अभी से समाप्त करते हैं। कृपया अनावश्यक प्रश्न पूछने से बचें, अध्ययन में लीन रहें। आपका कल्याण हो। I wish all welfare to you. Thank you.